अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मैं आपको welcome करता हूँ VU Expert Teaching YouTube channel पर। आज हम MGT510 Total Quality Management का लेक्चर नंबर 32 कवर करेंगे। लेक्चर नंबर 32 का सबसे पहले हम टाइटल को देखते हैं। टाइटल है big Q and small Q and leadership for quality. इस लेक्चर के अंदर जो नोट्स मैं यूज़ कर रहा हूँ ये मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। आप किस तरीके से ले सकते हैं वीडियो के एंड में मैं आपको ये बता दूंगा। आज के लेक्चर के जो टाइटल हैं उसमें पहला टॉपिक जो हम डिस्कस करेंगे वो होगा as per same title big Q and small Q. Second हमारा टॉपिक होगा लीडरशिप फॉर क्वालिटी। थर्ड हमारा टॉपिक होगा पर्सपेक्टिव ऑन लीडरशिप। फोर्थ हमारा टॉपिक होगा the role of a quality leader और फिफ्थ और लास्ट हमारा टॉपिक होगा मैनेजमेंट एंड लीडरशिप। हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इससे होगा क्या कि दूसरे स्टूडेंट्स जिनको ये सब्जेक्ट टफ लग रहा है, जो कि यकीनन टफ है और कॉन्सेप्चुअल सब्जेक्ट है, उनकी हेल्प हो जाएगी और हम मोटिवेट हो जाएंगे कि आपके लिए मज़ीद ऐसी वीडियोस बना सकें। तो आइए अपने इस लेक्चर को हम आज स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने जैसे कि टाइटल देख लिया, उसके बाद देखते हैं big Q and small Q. अच्छा, जो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पे जो डेफिनेशंस यहाँ पर दी गई हैं और जो डिटेल दी गई हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देखेंगे कि कितनी ज़्यादा डिटेल दी गई है। अब इस डिटेल को कंसाइज करके, शॉर्ट करके और ईजी वर्ड्स में करके विद रियल लाइफ एग्जाम्पल मैं यहाँ पर इन स्टिकी नोट्स की सूरत में आपके लिए बना देता हूँ। आपने क्या करना है, ये नोट्स आप मुझसे ले लें, उसके बाद सिर्फ यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये आपके पास ओपन हो जाएगा। यहाँ पर सॉरी, ये इसको आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपके पास ओपन हो जाएगा और इसको पढ़कर आप इजीली अपनी तैयारी कर सकते हैं। तो आइए अपने इस लेक्चर को हम स्टार्ट करते हैं। Big Q and small Q. यहाँ पे हम अपने स्टिकी नोट्स खोलते हैं, उसको देखते हैं। डॉक्टर जुरान, अगर आपने midterm लिया है तो डॉक्टर जुरान जो कि क्वालिटी गुरु हैं, इनके बारे में आपने जरूर पढ़ा होगा। Doctor Juran distinguish between big Q and small Q in a quality management. इन्होंने जो है डिफरेंस बताया है big Q and small Q, या ये कह सकते हैं कि क्वालिटी मैनेजमेंट के प्रोसेस के अंदर बिग क्यू क्या होता है और स्मॉल क्यू क्या होता है, इनको इन्होंने डिफरेंशिएट किया है। Big Q refer to managing quality across the entire organization for all product and services. Big Q से मुराद ये होता है कि आप पूरी इंटायर ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जितने भी प्रोडक्ट एंड सर्विसेज बन रही हैं उन तमाम की क्वालिटी को मैनेज करें मैनेज करें। While small Q focus on quality specific area, और स्मॉल क्यू जो होता है वो स्पेसिफिक एरियाज और स्पेसिफिक प्रोडक्ट होते हैं या स्पेसिफिक प्रोसेसेस होते हैं उनको मैनेज करने का कहलाता है। जैसे कि इंस्पेक्शन का प्रोसेस हो गया, क्वालिटी कंट्रोल का प्रोसेस हो गया। Big Q require leadership and strategic approach making quality a priority throughout the organization. Big Q के अंदर क्या रिक्वायरमेंट होती है कि लीडरशिप जो है उनके पास वो एक स्ट्रेटेजिक अप्रोच को अपनाएं और उसकी बेसिस के ऊपर जो है क्वालिटी को प्रायोरिटी समझे। हर कोई, even everyone in the organization और through out the organisation quality जो है वो मेन प्रायोरिटी होनी चाहिए। रियल लाइफ एग्जांपल देख लेते हैं कि एक कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। Big Q would involve ensuring quality in everything from design to customer service. तो बिग क्यू क्या होगा इस कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के अंदर कि डिजाइन से लेके कस्टमर सर्विस तक, यानी कि आपने गाड़ी डिजाइन की, प्रोड्यूस की, सब कुछ किया, कस्टमर को गाड़ी दे दी, कस्टमर का कुछ फीडबैक आता है, उसको कुछ प्रॉब्लम आते हैं, तो जो कस्टमर सर्विसेज देते हैं, यानी कि इनिशियल स्टेज कार बनाने का क्या हो गया डिजाइन, और लास्ट स्टेज क्या हो गया कस्टमर सर्विस। तो डिजाइन से लेके कस्टमर सर्विस तक क्वालिटी को मैनेज करना, इंश्योर करना, ये जो है बिग क्यू के अंदर आता है। Small Q might only focus on quality check during production.
Production के दौरान जो मसले मसाइल आ रहे हैं, जिन प्रोसेसेस को आप चेक कर रहे हैं, इंश्योर कर रहे हैं कि उनकी क्वालिटी सही हो, प्रोडक्ट की फंक्शनैलिटी सही हो, प्रोडक्ट के अंदर कोई मसला ना हो, प्रोडक्ट की कंडीशन सही हो, उसका फिजिकल अपीयरेंस और उसके बाद उसकी फंक्शनैलिटी दोनों चीज़ें सही हो, उसको मैनेज करना स्मॉल क्यू कहलाता है। Big Q make sure the entire company is committed to delivering high quality cars. Big Q इस चीज़ को भी मेक श्योर करता है कि पूरी कंपनी जो है, पूरी ऑर्गेनाइजेशन, उसके तमाम worker, management, even small scale से लेके टॉप मैनेजमेंट तक सब जो हैं इस चीज़ के ऊपर कमिटेड हों कि उन्होंने एक हाई क्वालिटी कार जो है वो कस्टमर को डिलीवर करनी है। तो I think so आपको ये चीज़ जो है यहाँ तक समझ में आ गई होगी, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। एक चीज़ हम यहाँ पर चेक कर लेते हैं कि हमारा माइक जो है वो काम कर रहा है या नहीं। तो ठीक है, ये हमारा माइक काम कर रहा है, सॉरी फॉर डिस्टर्बेंस। उसके बाद हम देख लेते हैं लीडरशिप और quality. Leadership is a fundamental to management, organizational behavior and is on just about everyone shortlist of prerequisite for organization success. Leadership, leadership की अगर बात करें कि क्वालिटी के लिए कौन सी लीडरशिप रिक्वायर्ड होती है, तो लीडरशिप जो है वो फंडामेंटल है ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर के अंदर, और एवरीवन की जो है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, एक प्री रिक्वेस्टिज है ऑर्गेनाइजेशन को अगर आप कामयाब करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या है, जैसे आप एक सिंपल सी एग्जांपल ले लें कि आप virtual university में इस टाइम पढ़ रहे हैं, अगर आप पेपर पास करना चाहते हैं तो इसके लिए प्री रिक्वेस्टिज क्या है, मेन रिक्वायरमेंट क्या है कि आप स्टडी करें, आप एल एम एस को समझें, एल एम एस में किस तरीके से पेपर अटेम्प्ट करते हैं, क्विज अटेम्प्ट करते हैं, assignment किस तरीके से बनाते हैं, उसको सबमिट कैसे करते हैं। तो ये प्री रिक्वेस्टिज हैं, ये आपको ज़रूर आना चाहिए। अगर आपको ये नहीं आते तो आप नहीं कर सकते। इसी तरीके से अगर ऑर्गेनाइजेशन सक्सेस चाहिए तो हर जितनी भी लीडरशिप है उसको क्वालिटी जो है वो ज़रूर आनी चाहिए। उसके बाद है पर्सपेक्टिव ऑन लीडरशिप, इसको हम यहाँ पर देख लेते हैं। ये बहुत बड़ा टॉपिक यहाँ पर दिया गया है और इस लेक्चर के अंदर ये बहुत इंपॉर्टेंट भी है और इसके बाद वाला एक टॉपिक आएगा वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लोगों की कमेंट सेक्शन में रिक्वेस्ट आती है कि मैं आपको बता दिया करूँ कि कौन सा पॉइंट जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको हाईलाइट कर दिया करूँ ताकि आप उसकी तैयारी कर सकें। Leadership is crucial for ensuring quality in organization. ये लीडरशिप जो है वो बैकबोन की हैसियत रखती है क्वालिटी को मैनेज करने के लिए, इंश्योर करने के लिए ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। True leadership involve behavior like having a clear vision, serving the organization, managing resources wisely. एक अच्छी लीडरशिप क्या होती है कि उसका बिहेवियर जो होता है कि उनके पास एक क्लियर विजन होता है कि अपनी ऑर्गेनाइजेशन को कहाँ लेके जाना चाहते हैं, उस विजन के अकॉर्डिंग वो अपनी ऑर्गेनाइजेशन को सर्व करते हैं, वहाँ काम करते हैं और जितनी रिसोर्सेज उस विजन को कामयाब करने के लिए रिक्वायर्ड होती हैं उसको वाइजली, ईमानदारी के साथ जो नीचे वर्कर्स काम कर रहे हैं उनको प्रोवाइड करते हैं। And fostering a culture of honesty and learning, और एक ऐसा कल्चर डेवलप करते हैं जिसमें ईमानदारी होती है और हर किसी की ये कोशिश होती है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा अपने काम को सीखे, उसमें जिद्दत लाए, उसमें इंप्रूवमेंट लाए। Leadership set goal and shape the company culture. Leadership क्या करती है कि लीडर्स जो हैं वो एक गोल सेट करते हैं और ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एक कल्चर डेवलप करते हैं। If they don't prioritize quality और focus only short time gains, the quality effort will fail. अगर वो प्रायोरिटाइज ना करें कि उनकी क्वालिटी जो है उनकी मेन रिक्वायरमेंट ना हो और वो सिर्फ इस चीज़ पे फोकस करें कि शॉर्ट टर्म पे जो बेनिफिट मिल रहा है वो मिल जाए, तो उनकी जो क्वालिटी के लिए एफर्ट है वो फेल हो जाएगी। Leadership also distribute resources, if they neglect quality is suffers. Leadership जो है उनकी एक जिम्मेदारी ये भी होती है कि वो रिसोर्सेज को डिस्ट्रीब्यूट करें, इसमें सैलरीज, पर्क्स, इस तरीके की चीज़ें आ जाती हैं और उसके बाद जो इंस्ट्रूमेंट आपको रिक्वायर्ड होते हैं काम करने के लिए वो सारी चीज़ें आ जाती हैं। अगर वो इन सब चीज़ों को निगलेक्ट कर देते हैं तो भी क्वालिटी सफ़र करती है। उसके बाद मेलकम बेलरिज अवार्ड की बात हो रही है, ये क्वालिटी अवार्ड होता है, मिड टर्म के लेक्चर्स में हमने इसके ऊपर डिटेल से डिस्कस किया है। तो इसकी जो है एक मेन रिक्वायरमेंट भी होती है कि कस्टमर फोकस कल्चर्स हो, एम्प्लॉय जो है वो इनोवेट हो और वो कोशिश कर रहे हो एक्सीलेंस अचीव करने की, और लीडरशिप जो है इसके अंदर मेन टाइम पे इन्वॉल्व नजर आए। एक रियल लाइफ एग्जाम्पल देखते हैं यहाँ पर, ताकि आपको ये पूरा कॉन्सेप्ट जो है पर्सपेक्टिव ऑफ लीडरशिप का वो समझ में आ जाए। Imagine a school principal who value only high test score, short term gains over genuine learning for quality. एक स्कूल प्रिंसिपल की एग्जांपल ले लेते हैं यहाँ पर, जिनका मकसद सिर्फ ये है कि उनके बच्चे जो हैं उनको हाई टेस्ट स्कोर मिल जाए, कि वो टेस्ट में हाई स्कोर कर जाए। तो ये क्या है, एक शॉर्ट टर्म गेन है। उसके ऊपर उनका ये गोल नहीं है कि जेन्युइन, बल्कि गोल क्या होना चाहिए कि उनके बच्चे जो हैं उनको जेन्युइन लर्निंग आ जाए, क्वालिटी आ जाए। अगर आपने थ्री इडियट्स देखा हो तो उसमें इसी तरीके से आता है कि उसमें जो एक बंदा होता है उसका क्या करना होता है कि भाई मैं बस टॉप कर लूँ और मैं अच्छे पेपर ले लूँ, और दूसरी तरफ जो आमिर खान साहब आते हैं उनका क्या गोल होता है कि भाई मैं काबिल बन जाऊँ, मुझे कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए, मैं इस चीज़ को दूसरी जगह कैसे अप्लाई कर सकता हूँ, प्रैक्टिकल अप्रोच मेरी क्या होनी चाहिए, तो वो उस चीज़ के पीछे लगे रहे। If they don't focus on quality education, the overall learning experience will decline. अगर वो क्वालिटी एजुकेशन के ऊपर फोकस नहीं करेंगे बल्कि उनका फोकस सिर्फ इस चीज़ के ऊपर है कि हाई टेस्ट स्कोर आ जाए, तो ओवरऑल लर्निंग एक्सपीरियंस जो है वो ख़राब हो जाएगा। Conversely, if the principal inspire teacher and student to aim for excellence in learning, the entire school benefit. और उसके दूसरे हैंड पे अगर लीडरशिप पर्सपेक्टिव से हम देखें तो प्रिंसिपल ये गोल होता है कि वो टीचर को इंस्पायर करें, स्टूडेंट को कि भाई, और स्टूडेंट को ये मकसद दें कि आपने जो है एक्सीलेंस अचीव करना है अपनी लर्निंग के अंदर, तो पूरे स्कूल को जो है बेनिफिट होगा। तो I think so ये इतना बड़ा टॉपिक था, ये मैंने आपको थोड़े से टाइम में समझा दिया। I think so कि आपको इसको हेल्प मिलेगी। The roles of a quality leader, एक क्वालिटी लीडर के रोल्स क्या होते हैं वो यहाँ पर बता रहे हैं। जो है इसको देख लेते हैं हम यहाँ पर। सॉरी मैं ये बार बार अपना माइक चेक कर रहा हूँ क्योंकि ऐसा हो जाता है कि वीडियो रिकॉर्ड हो जाती है और बाद में पता चलता है कि उसके अंदर वॉइस ही नहीं थी, तो ये थोड़ा सा बियर कर लें आप मेरे साथ। The role of a quality leader underlying the concept of quality leadership are some clear imperative for manager who inspire to quality leadership. First, they must establish a vision. Second, they must lead the values. Third, they must lead the improvement effort. यानी कि ये बता रहे हैं कि कॉन्सेप्ट क्वालिटी लीडरशिप का जो कॉन्सेप्ट है उसके अंदर कुछ क्लियर खसूसियात होती हैं जो कि मैनेजर के अंदर होनी चाहिए। अगर वो मौजूद हैं तो वो इंस्पायर करते हैं दूसरे को एज अ क्वालिटी लीडर।
उसमें सबसे नंबर वन पे क्या है कि उनके पास एक इस्टेब्लिश्ड विजन होना चाहिए। सेकंड क्या है, उनके पास वैल्यूज होनी चाहिए कि उनके सर्टेन रूल्स एंड रेगुलेशंस होनी चाहिए जिनके ऊपर वो काम करें। थर्ड क्या होना चाहिए कि वो लीड करें इंप्रूवमेंट एफर्ट को। सबसे पहले अब हम इन तीनों को वन बाय वन डिस्कस करेंगे। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, 99% चांस है कि ये एग्जाम के अंदर ज़रूर आए और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के अंदर आएगा, तो इसको आप ज़रूर देखें। एमसीक्यूज में भी आ सकता है कि क्वालिटी लीडर की खसूसियात कौन-कौन सी होती हैं, तो वो विजन होगा, वैल्यूज होंगी एंड इंप्रूवमेंट एफर्ट्स होंगी। तो सबसे पहले हम एस्टेब्लिश अ विजन को देख लेते हैं यहाँ पर। A vision is clear, exciting idea of what an organization could become, connected to customer needs and guiding its mission. एक विजन क्या होता है? एक विजन क्लियर आइडिया होता है, एक क्लियर और एक एक्साइटिंग आइडिया होता है, उससे आपको एक्साइटमेंट मिलती है कि एक ऑर्गेनाइजेशन जो है कहाँ जाना चाहती है, किस तरीके से वो अपने कस्टमर को खुश कर सकती है और किस तरीके से वो अपने मिशन को अचीव कर सकती है। Leader must create and communicate this vision, ensuring everyone understand and support it. Leader जो है एक इस सबसे पहले इस विजन को क्रिएट करे, फिर उसको कम्युनिकेट करे और इंश्योर करे कि हर कोई इस विजन को समझ गया है ताकि वो उसको सपोर्ट कर सके। A quality vision is not just a dream. एक क्वालिटी विजन जो है वो एक ख्वाब नहीं होता। It necessary goal that require the involvement of all employees. एक ये क्या होता है कि तमाम एम्प्लॉयज को इसके अंदर इंगेज करना होता है। Leader should listen to it their team's idea to shape the vision, making it easier to everyone to impress. तो लीडर्स को क्या करना चाहिए, वो इस चीज़ को सुने, उसको समझे, टीम जो आइडियाज दे रही हैं उसके मुताबिक अपने विजन में अगर चेंजिंग करनी पड़ती है तो चेंज करे, उसके बाद ताकि तमाम लोग उस विजन के ऊपर मिलकर काम कर सकें। अच्छा देखें, अब जो मैनेजमेंट के स्टूडेंट्स होते हैं, आप लोग जैसे ये लेक्चर पढ़ रहे हैं, तो ये इस ये इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है विजन कि आप यहाँ से समझे। अब अगर लाइफ में आप एक मिसाल ले लें कि आप एक आ, क्या कहते हैं कि आप एक मिसाल ले लें कि आप डिजिटल मार्केटर बनना चाहते हैं, ठीक है, या आप फ्रीलांसर बनना चाहते हैं, तो फ्रीलांसर बनने के लिए आप एक विजन लिखेंगे अपना कि भाई मैं क्यों फ्रीलांसर बनना चाहता हूँ, ताकि मैं अपनी फैमिली को सपोर्ट करूँ, ताकि मेरे बहुत से रिलेटिव बाहर मुल्क जाके पैसे कमा रहे हैं, तो मैं यहाँ रहते हुए फ्रीलांसिंग करूँ और यहाँ डॉलर्स कमाऊँ और उन डॉलर्स में उनसे आगे निकल जाऊँ, ठीक है, ये होना चाहिए। फिर मैं अपनी फैमिली को सपोर्ट करूँ, ठीक है, फिर पीछे मेरे भाई हैं या आप मैरिड हैं तो आपके बच्चे हैं, आप उनको ये सिखा सकें। यानी कि बाहर जाए बगैर आपका विजन ये हो सकता है कि आप बाहर जाए बगैर इस मुल्क में रहते हुए इतना पैसा कमाएं जो कि आपके बहुत से रिलेटिव बाहर जाके फैमिली से दूर रह के परदेसी बन के कमा रहे हैं। ये आपका विजन हो गया। इस विजन के ऊपर अब आप क्या करेंगे, आप कम्युनिकेट करेंगे। जैसे आपके दोस्त हैं कोई, आप उनसे डिस्कस करेंगे कि यार मैं ये करना चाहता हूँ, लेकिन सीरियस फ्रेंड से डिस्कस करेंगे। आपने विजन बना लिया, उसके बाद आपने डिस्कस किया कि यार ये मेरा विजन है, तो आपके फ्रेंड उस पर कुछ इंप्रूवमेंट पॉइंट्स आपको बताएंगे, यार ये बहुत मुश्किल है। तो आपने क्या करना है कि एक किसी पॉजिटिव इंसान से डिस्कस करना है, उसने आपको बता दिया कि हाँ इस तरीके से करते हैं। उसके बाद आपने क्या करना है कि आपने उन लोगों से जो कि पहले से फ्रीलांसिंग कर रहे हैं और उसमें कामयाब हो गए उनसे डिस्कस करना है कि मैं ये करना चाह रहा हूँ, मैं कैसे कैसे कर सकता हूँ। तो वो आपको कुछ पॉइंट्स बताएंगे, वो आप लिख लेंगे। उसके बाद आपके विजन में उनके जो कि एक्सपीरियंस है इस फील्ड के अंदर, उनके अकॉर्डिंग आप चेंजेस कर लेंगे। उसके बाद एक विजन के ऊपर आप काम करना शुरू करेंगे। तो देखें, एक इतना सा टॉपिक है, इसको आप जब प्रैक्टिकली अपनी लाइफ में अप्लाई करेंगे तो आपकी लाइफ कितनी चेंज हो जाएगी।
तो इस तरीके से एजुकेशन जो है वो इम्प्रूव करती है। सॉरी मैं थोड़ा ऑफ टॉपिक चले गया, लेकिन आई होप सो ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। आगे चलते हैं, उसके बाद है लिव द वैल्यूज। हमने विजन डिस्कस कर दिया, उसके बाद वैल्यूज को देखते हैं। Pursuing the quality vision commit the organization to live by a set of values such as devotion, customer, continuous improvement, and teamwork. A manager who hope the organization will embrace and live these values must live them to the utmost. एक वैल्यूज क्या होनी चाहिए? अब हम एक ऑर्गेनाइजेशन की बात कर रहे हैं, क्वालिटी ऑर्गेनाइजेशन की बात कर रहे हैं, एक ऑर्गेनाइजेशन कंपनी जो है वो किस तरीके से काम करती है तो उसमें देख रहे हैं, तो उसमें वैल्यूज क्या होनी चाहिए कि भाई कस्टमर डिवोशन होना चाहिए कि कस्टमर के लिए काम करें, कस्टमर को कोई परेशानी ना हो, कस्टमर को एक अच्छा प्रोडक्ट मिले, उस प्रोडक्ट के अंदर कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट करते रहें और टीम वर्क करते रहें। इस तरीके से चीज़ें होती हैं। अब अगर आपने विजन बना लिया, आप फ्रीलांसर बनना चाहते हैं, तो उसमें आपकी क्या वैल्यूज होनी चाहिए? आपकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए कि आप कंसिस्टेंसी से उस चीज़ को सीखें। आपको एक डेवलपिंग स्किल होनी चाहिए कि आप एक स्किल डेवलप कर लें। उसके बाद क्या है कि आपके पास कम्युनिकेशन स्किल्स होनी चाहिए। तो ये तीन चीज़ें अगर आपके पास हैं तो आप हंड्रेड परसेंट एक कामयाब और एक अच्छे फ्रीलांसर बन सकते हैं। उसके बाद लीड कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट, इसको हम यहाँ पर देख लेते हैं। Quality leader don't just create a vision, quality leader सिर्फ क्रिएट एक विजन नहीं बनाते, the actively drive continuation improvement in their organization. वो एक्टिवली अपनी ऑर्गेनाइजेशन में जो है इंप्रूव करते रहते हैं लोगों को। नए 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 इंस्ट्रूमेंट अगर आते हैं तो उनको इंट्रोड्यूस करवाते हैं ताकि काम में आसानी हो सके। This mean constantly finding ways to do thing better and faster to meet customer expectation. अब यहाँ पर ये बात आ गई कि कंटिन्यूअसली वो इस चीज़ में रहते हैं कि किन तरह चीज़ों को अच्छा किया जा सकता है और फास्टर किया जा सकता है ताकि कस्टमर की एक्सपेक्टेशन को मीट कर सकें। Leader should it be involve in improving process, guiding employees और where to focus and setting ambitions goal. They also need to educate the team on how different processes connect, remove obstacle and recognize progress. अब ये क्या करते हैं, अपने जो वर्कर्स नीचे काम कर रहे होते हैं उनको एजुकेट करते हैं, टीम को इम्प्रूव करते हैं, उनको कोई परेशानी आ रही होती है उन परेशानी को दूर करते हैं और जो प्रोसेस को जो है रिकॉग्नाइज करते हैं। अब आपने क्या करना है, अगर आपने ये लेक्चर देख लिया उसके बाद आपने क्या करना है कि ये तीनों चीज़ें आपने देख ली। अब आपने क्या करना है कि आपको पता है आईफोन का जैसे ही मैं नाम लूंगा तो आपके जहन में एप्पल आ जाएगा। अब आपने क्या करना है कि एप्पल का आईफोन 14 अभी लेटेस्ट लॉन्च हुआ है, तो आपने क्या करना है, एप्पल आईफोन 14 की यूट्यूब के ऊपर जाके आपने वीडियो देखनी है लॉन्च इवेंट की। जब आप लॉन्च इवेंट देखेंगे तो वहां पर एक लीडर खड़ा हुआ सब बता रहा होगा कि हमने ये इम्प्रूव किया, हमारी टीम ने ये इम्प्रूव किया, हमारी टीम ने ये इम्प्रूव किया। तो वहां पे आपको ये लीडरशिप, क्वालिटी मैनेजमेंट, ये सारी चीजें वहां पर आपको नजर आएंगी। और फिर अगर आप इस तरीके से कर लेते हैं, आपने मेरा लेक्चर सुना, एप्पल की वीडियो देख ली और इस लेक्चर को एक दफा रीड कर लिया, आप मुझसे शर्त लगा रहे हैं आप ये लेक्चर कभी भूल ही नहीं पाएंगे। इस तरीके से आपने एक लर्निंग का पैटर्न बनाना होता है और उस पर आपने पढ़ना होता है। ठीक है, अब हम आगे चलते हैं, मैनेजमेंट एंड लीडरशिप, इसको हम देख लेते हैं।
जॉन कॉटलर जिस तरीके से जुरान थे वैसे ही एक क्वालिटी गुरु थे। मिड टर्म में इनके ऊपर डिटेल से डिस्कस किया हमने। Views on leadership versus management highlight that both are essential but have different purpose. ये बता रहे हैं कि लीडरशिप और मैनेजमेंट जो है वो बहुत जो है एक तरीके की होती हैं, मिलती जुलती आप कह सकते हैं, लेकिन इनके डिफरेंट पर्पसेज होते हैं, मकासद डिफरेंस होते हैं। Management bring order by planning, organising and problem solving. Management जो होती है उसका क्या काम होता है कि वो प्लानिंग करती है, ऑर्डर लेकर आती है, उसके बाद उसको प्लान करती है, ऑर्गेनाइज करती है और उसके रिलेटेड जो प्रॉब्लम है उनको सॉल्व कर रही होती है। लीडरशिप क्या करती है? लीडरशिप एक विजन सेट करती है, लोगों को अलाइन करती है उस विजन के मुताबिक, उनको मोटिवेट करती है, अचीव करती है कि किस तरीके से हम वो प्रोडक्ट बना सकते हैं, उस पर काम कर सकते हैं, इस चीज़ों को लेकर चलते हैं। Kotler emphasized that effective leadership must also inspire and empower people, giving them a direction and freedom to achieve goal. Leadership क्या करती है? कोटलर के मुताबिक वो ये कहते हैं कि एक अच्छा लीडर जो होता है वो क्या करता है कि अपने लोगों को इंस्पायर करता है, उनको एम्पावर करता है, उनको डिसीजन मेकिंग ये देता है कि अगर आप इस प्रोसेस को इंप्रूव कर सकते हैं तो आप बताएं किस तरीके से इंप्रूव हो सकता है, अगर आपका आइडिया अच्छा हुआ हम उसको इंप्लीमेंट कर देंगे। इससे क्या होगा कि एक बंदा जो कि एक नॉर्मल सा वर्कर काम कर रहा है और वो बारह घंटे उस काम को करता है, तो उससे अच्छा कोई काम वो नहीं कर सकता, क्योंकि वो महीनों से और इवन सालों से किस जगह पे कुछ लोग सेम काम कर रहे होते हैं। अब उस काम के अंदर कोई वो इंप्रूवमेंट बताता है तो बहुत सी ऑर्गेनाइजेशन बोलती है भाई ये स्टैंडर्ड प्रोसेस के मुताबिक आप इसको चेंज नहीं कर सकते। बहुत सी ऑर्गेनाइजेशन क्या अप्रोच रखती है जो कि अच्छे लीडर की निशानी यहाँ पे कोटलर हमें बता रहे हैं कि वो उस आइडिया को सुनते हैं, उसको समझते हैं और उस पर काम करके देखते हैं, अगर वो अच्छा है तो उसको अडॉप्ट कर लेते हैं। तो इसी तरीके से ऑर्गेनाइजेशन जो है तरक्की करती है और आगे बढ़ती है और इसी को कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट कहते हैं। एक रियल लाइफ एग्जाम्पल देखते हैं कि एक कंपनी है, उसमें मैनेजर इंश्योर करता है कि डेली ऑपरेशन रन बिल्कुल ठीक तरीके से काम हो, कोई मसला ना हो। मीनवाइल एक लीडर है वो एक कंपनी के अंदर लॉन्ग टर्म विजन को लेकर चलता है। वो क्या देखता है कि कंपनी जो है इको फ्रेंडली प्रोडक्ट बनाए, एनवायरमेंटल फ्रेंडली, वो अपने एम्प्लॉयज को मोटिवेट करता है, कभी कभार उनको चीज़ें खिला देता है, कभी पिकनिक पे ले जाता है, उनको इस तरीके से करता है। तो बहुत रोल जो है, यानी कि पहले वाला के डेली ऑपरेशन ठीक हो और दूसरे वाला के मोटिवेट किया जाए, बहुत रोल इंपॉर्टेंट है कंपनी की सक्सेस के लिए। तो गाइज ये था आज का लेक्चर, I hope so आपको समझ में आया होगा। I made my hundred and ten percent effort to make it understand to you and easy for you. अगर आपका फिर भी कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर किया करें, गुड लिख दें, thanks लिख दें, रिकमेंडेड लिख दें। उससे क्या होगा, अगर कोई सजेशन है आपकी वो लिख दें, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर्स कर दें, इतने ग्रुप आपने व्यू के ज्वाइन किए हुए होते हैं उसमें शेयर कर दें। उससे होगा ये कि हम मोटिवेट होंगे और आपके लिए मजीद अच्छी अच्छी वीडियोस बनाएंगे। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। जब तक दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।